अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, welcome back to Apna teacher dot com. आज हम बात करने जा रहे हैं Quartile पे, जो कि मेजर ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी की मज़ीद आगे चीज़ें निकल रही हैं। पहले हमने मीन को डिस्कस करा, मीडियन को डिस्कस करा, मॉड को डिस्कस करा, दोनों एंगल से डिस्कस करा, अनग्रुप डाटा, ग्रुप डाटा से। अब हम जा रहे हैं Quartile को डिस्कस करने। पहले इस बात को देखते हैं कि भाई Quartile हम पढ़ क्यों रहे हैं। देखिए, जब हम मीडियन पे बात कर रहे थे, मॉड पे बात कर रहे थे, तो हम डाटा की रिप्रेजेंटेटिव वैल्यू निकाल रहे थे। मगर अब हम मज़ीद आगे बढ़ते जा रहे हैं तो हम जो हम चीज़ें निकालने जा रहे हैं Quartile, डिसाइल, परसेंटाइल, उसकी वजह ये कि हम डाटा को मज़ीद करीब से एनालाइज करेंगे। जब हम मीडियन की बात कर रहे थे तो हमने इस चीज़ को डिस्कस करा था कि भाई डाटा को मीडियन सेंटर से तोड़ देता है, दो हिस्सों में तोड़ता है, फिफ्टी परसेंट, फिफ्टी परसेंट को एनालाइज कराता है। मगर जब हम Quartile पे बात कर रहे हैं तो डाटा मज़ीद सिंप्लीफाइड फॉर्म में हमारे पास आ जाएगा, क्योंकि Quartile मतलब होता है फोर, क्वार्टर, क्वार्टर से निकला है Quartile, Quartile मतलब फोर। जब भी हम Quartile में बात करेंगे तो इस बात को ध्यान में रखिएगा कि हम बात करेंगे वन अपॉन फोर के ऊपर, मतलब कि क्वार्टर से निकला है ये वन अपॉन फोर और Quartile वहीं से ड्राइव हुआ है। Quartile निकालने की वजह ये है कि हम मज़ीद डाटा को सिंप्लीफाई करना चाहते हैं, मज़ीद अपने लिए आसान करना चाहते हैं और डाटा को एनालाइज करना चाहते हैं। क्योंकि देखिए हमारे पास सेट ऑफ ऑब्जर्वेशंस अभी तो कम है, फिफ्टीन होती हैं, कुछ में टेन होती हैं, कुछ में ट्वेंटी, मैक्सिमम थर्टी। मगर जब प्रैक्टिकल लाइफ में, प्रैक्टिकल एग्जाम्पल में बात करें तो हमारे पास डाटा होता है बहुत ह्यूज फॉर्म में, बहुत ज़्यादा डाटा होता है, thousand observations, two thousand observation, hundred observation. तो इसमें आपको हर चीज़ की कैलकुलेशन तो कर लोगे मगर एक्चुअल पिक्चर नहीं पता चलती जब तक आप डाटा को मज़ीद करीब से नहीं दे-, नहीं देख लो, करीब से वैल्यूज़ नहीं निकाल लो। तो Quartile आपको वहाँ पर मदद करेगा। और आगे जो हम मज़ीद चीज़ें निकालेंगे डिसाइल और परसेंटाइल, तो ये सब चीज़ें वहीं पर आपको फ़ायदा मंद देगी जब आपके पास डाटा बहुत ह्यूज होगा और आपको उसको एनालाइज करना होगा और रिप्रेजेंटेटिव वैल्यूज़ निकालनी होगी। तो यहाँ ये तो हो गई हमारी बात Quartile की। अब Quartile निकालते कैसे? Quartile निकालने का जो तरीका है वो बिट लाइक मीडियन ही है, बहुत सी ज़्यादा मीडियन की तरह ही निकलता है Quartile। बस जहाँ जहाँ मीडियन में टू रखते थे वहाँ पर हम क्या रखेंगे, अब फोर रखेंगे। तो पहले हम देखते हैं Quartile का फॉर्मूला। फॉर्मूला देखने से पहले मैं आपको इतना बता दूं कि Quartile का मतलब क्या है। यहाँ पर अगर हम देखो तो मैंने एक लाइन खींची है, इसमें मतलब ये है, इस लाइन के मैंने फोर इक्वल पार्ट्स कर दिए, क्योंकि Quartile का मतलब क्वार्टर है और उसमें फोर इक्वल पार्ट्स होते हैं। पहला पार्ट आपके ट्वेंटी फाइव परसेंट को रिप्रेजेंट कर रहा है, दूसरा पार्ट आपके फिफ्टी परसेंट को, तीसरा पार्ट सेवेंटी फाइव परसेंट को और चौथा पार्ट आपके हंड्रेड परसेंट को रिप्रेजेंट कर रहा है। तो ये बेसिकली Quartile है, जो जब हम Quartile निकालेंगे तो हम Quartile निकालेंगे Q one, Q two, Q three and Q four. तो क्यू वन क्या होगा आपका? क्यू वन आपका ट्वेंटी फाइव परसेंट को रिप्रेजेंट करेगा, क्यू टू फिफ्टी परसेंट को, क्यू थ्री सेवेंटी फाइव परसेंट को और क्यू फोर हंड्रेड परसेंट को रिप्रेजेंट करेगा। ये है Quartile की एक ब्रीफ इंट्रोडक्शन, जिससे आपको पता चले कि Quartile कैसे निकालेंगे। अब मैं Quartile का फॉर्मूला निकालने जा रहा हूँ, फॉर्मूला ड्राइव करने जा रहा हूँ और बताऊंगा कि इंपॉर्टेंट फॉर्मूले कौन-कौन से हैं Quartile के Ungrouped डाटा। अभी सिर्फ मैं Ungrouped डाटा की बात करूंगा, ग्रुप डाटा में इंशाल्लाह हम नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे। Quartile का फॉर्मूला क्या होता है, Q1 पहले निकालते हैं। Q1 का फॉर्मूला होगा one N plus one upon fourth value. Q1 निकालना हूं इसलिए यहां पर वन आएगा। जब Q2 निकालेंगे तो इसका मतलब होगा two N plus one upon fourth value. Q three three N plus one upon fourth value. और लास्ट जब मैं Q4 निकालने जा रहा हूं तो four N plus one upon fourth value. ये होंगे आपके Quartile के फॉर्मूले। अब मैं देखता हूं कि हमारे लिए इंपॉर्टेंट फॉर्मूले कौन-कौन से हैं। है तो सारे इंपॉर्टेंट, बट रेलिवेंट फॉर्मूले कौन से हैं। एक छोटी सी मैथमेटिक्स से मैं आपको इस बात को क्लियर करता हूँ। वन हमारे लिए सही है। जब हम टू Quartile पे जा रहे हैं, Q2 पे जा रहे हैं, तो एक इंपॉर्टेंट बात बताने जा रहा हूँ। जब आप इसको टू को वन से, तो ये बन गया n plus one upon two. N plus one upon two आपको फौरन रिकॉल हो जाना चाहिए, आपने कहाँ पढ़ा है, मीडियन पे, ठीक है। तो इसकी इतनी ज़रूरत ही नहीं है। अगर आपको Q2 निकालने बोल रहा है सवाल में, तो इसका मतलब क्या है, वो आपको क्या निकालने बोल रहा है, मीडियन निकालने बोल रहा है। मैंने आपको क्या बताया, Q2 क्या बताता है, Q2 हमेशा फिफ्टी परसेंट को रिप्रेजेंट करता है और मीडियन भी फिफ्टी परसेंट डाटा को रिप्रेजेंट करता था। मीडियन भी डाटा को फिफ्टी परसेंट, फिफ्टी परसेंट पे तोड़ देता था, ब्रेक कर देता था। तो इसी तरीके से Q2 भी आपको यही करेगा। और Q3 another important है, सवाल जो ज़्यादातर होते हैं वो Q1 और Q3 के होते हैं। लास्ट ये है, लास्ट में क्या है, ये वन और वन, तो ये क्या बच गया, एन प्लस वन वैल्यू। तो ये भी इतना इंपॉर्टेंट नहीं होता Q4, क्योंकि ये हंड्रेड परसेंट डाटा को रिप्रेजेंट कर रहा है और ये फिफ्टी परसेंट। तो ये आपने मीडियन निकाल लिया और यहाँ पर हंड्रेड परसेंट डाटा है, तो इसलिए इतना इंपॉर्टेंट नहीं होता। सवाल आपका ज़्यादातर आता है वो Q1 आता है और Q3 आता है। मैं आपको यहाँ पर ये सवाल लिखा है मैंने, मैं आपको समझाऊंगा कि भाई Q1 किस तरह निकलता है, Q2 किस तरह निकलता है, Q3 किस तरह निकलता है। एक एक करके लेके चलते हैं। फॉर्मूला हम देख चुके हैं। सबसे पहले Q1 देखते हैं, या पहले ये देख लेते हैं कि वैल्यूज कितनी है। One two three four five six seven eight nine ten eleven twelve thirteen fourteen fifteen, fifteen set of observation है हमारे पास। मैंने यहाँ पर अरेंज कर दिया है असेंडिंग ऑर्डर में। जिस तरह मीडियन में सबसे अहम काम अरेंज करना होता है असेंडिंग ऑर्डर में, इसी तरीके से Quartile में भी अरेंज करना होगा असेंडिंग ऑर्डर में। क्यों? क्योंकि आप टी एच वैल्यू की बात कर रहे हो, टी एच वैल्यू हर जगह टी एच वैल्यू लिखा हो, तो T H value ascending order में कन्वर्ट होने के बाद ही एग्जैक्ट आती है। ये बात हमेशा जहन में रखिएगा। अब हम निकालने जा रहे हैं Q1। Q1 निकालते हैं, one N plus one upon four T H value.
वन एग्जैक्ट रहेगा आपके पास। एन क्या है आपके पास यहाँ पर? Fifteen plus one upon four T H value. Fifteen plus one sixteen divided by four, one से वन बढ़ गया तो ये हो गया आपके पास फोर्थ वैल्यू। क्यू वन आपके पास आया फोर्थ वैल्यू। फोर्थ वैल्यू कौन सी है यहाँ पर? वन टू थ्री फोर, ये नाइन जो है ये आपके पास क्या आ गया यहाँ पर? क्यू वन। क्या आ गया क्यू वन आपके पास? Q one is equal to nine, ये आपने यहाँ पर रिप्रेजेंट कर दिया। अब क्यू टू निकालने जा रहा हूँ, डायरेक्ट लिख रहा हूँ, वैसे क्यू टू निकालते नहीं है मगर मैं फिर भी आपको निकाल के दिखा देता हूँ। Two fifteen plus one point four, ये क्या हो गया? फिफ्टीन और वो सिक्सटीन, तो ये हो गया आपके पास सिक्सटीन डिवाइडेड बाय टू हो गया आपके पास एट, एट्थ वैल्यू, ये हो गया आपकी एट्थ वैल्यू, ये होगा क्यू टू। एट्थ वैल्यू कौन सी? फोर यहाँ से थी, five six seven eight, eight value आपके पास आ गई थर्टीन, तो क्यू टू आपके पास आ गया थर्टीन। अब निकालते हैं क्यू थ्री, थ्री और ये फिफ्टीन प्लस वन एग्जैक्ट है बिल्कुल, सिक्सटीन अपॉन फोर, ये कट गया आपसे, फोर फोर सिक्सटीन, ये हो जाएगा ट्वेल्थ वैल्यू। ट्वेल्थ वैल्यू क्या है यहाँ पर? यहाँ पर एट थी, nine ten eleven twelve nineteen. Q three आपके पास क्या है? नाइनटीन। लास्ट निकालने जा रहा हूँ क्यू फोर। क्यू फोर कैसे निकालते हैं बेटा? फोर यहाँ रखो, N plus one upon four, ये हो जाएगा, क्या हो गया आपके पास? फिफ्टीन प्लस वन, ये आपके पास आएगा सिक्सटीन वैल्यू, जो कि आपके डाटा में मौजूद ही नहीं है। यहाँ पर क्यू फोर इस तरीके से निकला। मैंने सारे आपको क्यू वन भी दिखा दिया, क्यू टू भी निकाल के दिखाया, क्यू थ्री भी निकाल के दिखाया और क्यू फोर भी निकाल के दिखा दिया। तो यहाँ पर हमारा Quartile जो है अनग्रुप डाटा का हमने समझा कि भाई इसकी इंपॉर्टेंस क्या है, क्योंकि ये डाटा को बहुत करीब से एनालाइज करने में मदद देता है। और आखिरी चीज़ हमने क्या समझी, हमने इस बात को कंक्लूड कर लिया कि ये किस तरीके से निकलता है Ungrouped Data का। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में हम ग्रुप डाटा का Quartile निकालेंगे। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। Thank you so much.